देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ग्रहमंत्री अमिच्षा, कॉंग्रस अध्यक्ष सोनिया गाने ऐसे मोके कमी आते हैं जब ये तीनों दिगजनिता एक साथ एक मंच पर नज़र आए क्योंकि सड़क से लेकर संसत्ता कॉंग्रस और वीजेपी के बीच जबर्दस्त संग्राम देखा जाता है लेकिन बुद्वार को वो हुआ जुसे देखकर हर कोई हैरान रह गया क्योंकि पहली बार पियम मोदी, अमिच्छाह और सोन्या गान्धी एक साथ अगल बगल बैठे नज़र आए जुस तरह से नदी के दो किनारे होते हैं जो कभी नहीं मिल पाते हैं उसी तरह से कॉंग्रस और बीजेपी जिसका मिलना मुश्किल ही नहीं, नामुम्किन है लेकिन बुद्वार को लोगसभा ध्यक्ष ओम बिर्ला की वजह से देश की दोनों दिगज पार्टी, बीजेपी और कॉंग्रस के दिगज नेता एक साथ नज़र आए दरसल मौनसून सत्र की शुरुआत से ही कॉंग्रस समेत विपक्ष और सरकार के बीच जबरदस्त गतिरोध चलता रहा है ये गतिरोध इसकदर था कि लोगसभा ध्यक्ष ओम बिर्ला को तैस समय से दो दिन पहले ही लोगसभा अनिस्चत काल के लिए स्थगित करनी पड़ गए विपक्ष और कॉंग्रस के बीच चल रही इसी तनातनी को खत्म करनी के लिए ओम बिर्ला ने संसद में स्थित अपने कक्ष में सरकार समेत विपक्ष के सभी नेताओं को बैठक के लिए बुलाया इस बैठक में कॉंग्रेस, त्रिणमूल कॉंग्रेस, अकाली दल, वायसार कॉंग्रेस समेत कई विपक्षी दलों के नेताशा मिल गए लेकिन जिन तस्वीरों ने लोगों का सबसे ज़ादा ध्यान खीचा वो ये तस्वीर थी पीएम मोधी और सोनिया गांधी की इस एहम बैठक में सोफे पर एक तरफ जहां लोगसभा अध्याक्ष, ओम बिर्ला और पीएम मोधी बैठे वे थे तो वही बगल वाले सोफे पर कॉंग्रेस अध्याक्ष सोनिया गांधी के साथ ही कॉंग्रेस के लोगसभा नेता अधीरंजन चोधरी बैठे नजर आए शायद ऐसा पहली बार था कि पीएम मोधी और सोनिया गांधी आमने सामने बैठे नजर आए इसके अलावा पीएम मोधी और सोनिया के ठीक सामने अमिच शाह भी बैठे नजर आए इसी बैठक के दौरान पीएम मोधी और सोनिया दोनों एक दूसरे का अभिवादन करते भी देखे गए इस एहन मुलाकात के बाद कॉंग्रेस नेता अधीरंजन चोधरी ने कहा कर अन्य सभी विधयक मिनिटों में पारत हो गए इस सरकार गवारा एक और रिकॉर्ड बनाएगा यह सरकार पार्लामेंट की काम का चलाने में यह सरकार को कभी दिल जस्पी नहीं रहे सरकार की दिल जस्पी रहे उनकी मनमानी तरीके से जितना बील जितना legislation है सारे को धरेलने से पारिद करना धरेलने से सरकार ने सारे बिधायकों को एक के बाद एक पारिद करते चले गए और सदैन में कोई चर्चा नहीं हुई बगर OBC मसला कोई चर्चा नहीं हुई हम लोग देखे हैं कि 7 से 8 मिनिटों के बीच एक-एक बील पारिद होते हैं मतलब इतना बील पारिद हो चुके हैं समाई एक-एक एक विधायक के लिए ज्यादा से ज्यादा 7 से 8 मिनिट ये भी एई सरकार एक रिकॉर्ड बना दिये हैं लोग सबाटीवी में हमारा बात रख लोग सबाटीवी और पार्लमेंट कोई पार्टी के नहीं होते हैं चाहे वीजबी ओ ये कॉम्डेस हो लोग सबाटीवी में हम बार-बार कहते थे कि हमारे जो पोटेस्ट कर रहे हैं हम जो बात रख रहे हैं ये देज़वाशियों को दिखाया जाए जबकि लोकसभा ध्यक्षोम बिर्ला मौनसून सत्र में सदन के कामकाज से संतुष्ट नजर नहीं आती। उन्होंने सभी सांसदों से आचरण और व्यवहार मर्याधत रखनी की अपील भी की। सत्वी लोकसभा का ये छट्टा सत्व कामकाज की जश्टी से मेरी अपिक्षाओं के अनुरूप नहीं रहा हूँ। पिछले दो साल के अंदर, पांच सत्वों के अंदर, सभी मानने संसर सदर्श्यों के सक्रे सयोग से हैं। सदन की प्रोड़क्ट्टिटी 122% रही। कोविड महमारी के समय भी मानने संसर सदर्शों ने अपने सविधानिक दाईतों को निबाया। देर राती तक सदन में बेठे, चर्चा की समवात की विधाईकारे में हिस्सा लिया। अपने स्रित की शमस्याओं को सदन में रखा। मेरी कोशिश रहती है कि सदन के कामकाज की जश्टी से सदन की उत्पादेखता हमेशा हर सद्व में अधिक बने। लेकिन इस बार गती रोड तूटा नहीं। जिसके कारण सदन का कामकाज अपेक्षाओं के अनुरूप नहीं हूँ। लेकिन सर, दोनों सदनों में सदस्यों का विवहात लोकसभा और चहराजी सभा वहाँ पर जिस तरह से रहा। ज़ो कि उतने मेडिया में भी चर्चा का विशरा साथी चिंता भी ये विशर है। हमारे सभी मानने संस्द सदस्यों से मेरा आगरह रहता है। कि संस्द के अंदर हमारा आचरन व वहर मर्यादित होना चीए, संसदी परंप्राओं के अनुरूप होना चीए, सबी माने सदर्शे संसत की गरिमा को बढ़ाने में अपना योगदान देना चाहिए ये सदन सबका है इसलिए मैं लगातार प्रयास करता हूँ कि सदन की गरिमा को बढ़ाने में माने संसत सदर्शे का सकारात पर योगदान रहे आपको बता दे, पूरे मौनसून सत्र के दौरान विपक्ष ने पेगसस, स्नूपिंग स्कैंडल, तेल की कीमतों और कोविट संकट सहित कई मुद्दों पर विरोध किया विपक्ष ने सरकार पर बिना चर्चा के बिलों को पास करने का आरोग भी लगाए जबकि मोदी सरकार ने कई बिलों के साथ साथ OBC बिल भी संसत से पास करवा लिया जिस पर संसत के दोनों संदनों में जोरदार बहस भी देखने को मिरी बहराल जस तरह से पियम मोदी, अमिच शाह और सोनिया गांधी एक साथ एक फ्रेम में नजर आए इस रेर तस्वीर पर आपकी क्यारा है हमें कमेंट कर जरूर बताएं कर दो झाल झाल